नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर भावेश। आज के जो वीडियो है उसमें मैं आपको बताने वाला हूँ pcod या pcos के लिए कौन सी होम्योपैथिक दवा मुझे लेनी चाहिए और वो होम्योपैथिक मेडिसिन को आपको किस डोज में लेना है। जनरली क्या होता है, होम्योपैथी में ऐसा कोई विशेष दवा तो होता नहीं है, क्योंकि एक्चुअली में क्या होता है होम्योपैथी में on the basis of symptoms, symptomatic आपको केस टेकिंग करनी होती है, उसके बाद आपका मेडिसिन निकल के आता है। लेकिन क्लिनिकल प्रैक्टिस में कई बार मैंने देखा है कि एक मदर टिंचर है जिसका यूज़ मैं कई बार करता हूँ क्लिनिकल प्रैक्टिस में और जिसका मुझे बहुत इम्पोर्टेंटली रोल मुझे मिला है, ठीक। और आ, कई बार sir proper selection of medicine देने के बाद भी रिजल्ट कई बार नहीं मिल पाता है, तब उस कंडीशन में पेशेंट भी क्या होता है वो फिर रिस्पॉन्स नहीं दे पाता है उसको लेके। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि या फिर हमें एक मदर टिंचर हमें यूज़ करना होता है, जिसको मैं बहुत कॉमनली यूज़ करता हूँ। लेकिन साथ में आप मेरा एक वीडियो देख लें जिसमें मैंने डाइट प्रॉपर बताया, उस डाइट के साथ आपको मदर टिंचर देंगे तब आपको रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि वो डाइट वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट है, विथ आपको मेडिसिन देनी पड़ेगी। चाहे कोई भी मोड ऑफ ट्रीटमेंट में जाएँ, तब जब तक आप डाइट नहीं लेंगे आपका pcod बिल्कुल ठीक नहीं होगा, ठीक। तो pcod में आप देखते होंगे बहुत कॉमनली चेहरे पे आपको हेयर आते हैं। सबसे पहले तो इरेगुलर ऑफ मेंसेस मिलता है, फिर चेहरे पे हेयर मिलने लगते हैं, बॉडी पे हेयर मिलने लगते हैं, एक्ने आने लगता है, आवाज़ चेंज होने लगती है, फिर सोनोग्राफी कराएंगे तो आपको उसमें सिस्ट मिलेगा। और सबका मेन कारण होता है लाइफ, लाइफ स्टाइल डिसऑर्डर बोल सकते हैं, या फिर आपको स्ट्रेस में है, सब कुल मिला के हम बोलेंगे जो रिस्पॉन्सिबल होता है इंक्रीज लेवल ऑफ एंड्रोजन या हम टेस्टोस्टेरोन। जो टेस्टोस्टेरोन जो एंड्रोजन का जो हार्मोन का लेवल है फीमेल की बॉडी में बढ़ने लगता है और वो ये सब सिम्टम प्रोड्यूस करता है, ठीक। और इसका सबसे कॉमन जो कारण होता है शुगर, मैंने आपको बताया इसके पहले वीडियोस में देखा होगा आपने। तो शुगर जो होता है सबसे इम्पॉर्टेंट कॉज होता है जो एंड्रोजन के लेवल को इंक्रीज़ करने में। और दूसरा आपका लीवर डिसफंक्शन जो टेस्टोस्टेरोन को बाइंड करने के लिए प्रोटीन फॉर्म करता है। यदि लीवर प्रॉपर काम नहीं करेगा तो प्रोटीन नहीं बनेगा और वो टेस्टोस्टेरोन को बाइंड नहीं कर पाएगा या एंड्रोजन को बाइंड नहीं कर पाएगा, ठीक। तो कुल मिला के हम बोलेंगे इंक्रीज लेवल एंड्रोजन, मतलब increase level of androgen body में होगा फीमेल में, तो pcod के जो सिम्टम्स हैं, pcos के जो सिम्टम्स हैं वो कॉमनली उनकी बॉडी में प्रोड्यूस होंगे, ठीक है। शुगर लेवल कम हो जाएगा तो ऑटोमेटिक वो होगा। और साथ में आपको एक दवा है जो बता रहा हूँ मैं आपको, वो लेना चाहिए, जिसका नाम है actaea racemosa. Actaea racemosa नाम का आप क्या ले लीजिए, ले लीजिए मदर टिंचर। इस मदर टिंचर की 10 बूंद सुबह और 10 बूंद शाम को आधा कप पानी में, actaea racemosa नाम का मदर टिंचर है जिसकी 10 बूंद सुबह 10 बूंद शाम को आधा कप पानी में आपको लेना है। रेगुलर आपको कुछ दिन तक लेना पड़ेगा। रेगुलर आप इसको कुछ दिन तक लेंगे, साथ में मेरे डाइट को आप फॉलो करेंगे तो आप देखेंगे कि जो आपका सबसे पहला सिम्टम होता है इरेगुलर मेंसेस, वो आपका ख़त्म होगा। रेगुलर पीरियड्स भी आएंगे, साथ में जो अनवांटेड फेशियल हेयर हैं वो आपके जाएंगे, और बॉडी में जो चेंजेस आया, मोटापा जो आया था, एक्ने जो आ रहे थे, वो भी आपके धीरे धीरे क्या होने लगेंगे, कम होने लगेंगे। लेकिन इस दवा को आपको कुछ दिन तक लेना पड़ेगा, तभी आपको इसमें रिजल्ट मिलता है। इसके अलावा यदि आपको ये दवा लेने के बाद रिज़ल्ट नहीं आता है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि हो सकता है इसकी डोज़ में हमको चेंज करना पड़ सकता है। तो आप मुझे कमेंट करके या मेरा दिया हुआ जो नंबर है उसमें व्हाट्सएप पे आप मुझसे अपॉइंटमेंट बुक करके बात कर सकते हैं। और यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें। नमस्कार दोस्तों।